लोगों से पूंजी लेते थे और सवैया डेढ़ा उसका ब्याज साल के अंत में देते थे। लेकिन श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किसानों की समस्या को दूर किया, किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू करके। आज किसान क्रेडिट कार्ड में कम ब्याज में किसानों को उन्नत खेती करने के लिए आज लोन मिल रहा है। और छत्तीसगढ़ में तो पंद्रह साल हम लोग सरकार में थे, डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व में, तो कोऑपरेटिव बैंक में ज़ीरो परसेंट में केसीसी की व्यवस्था हुई थी। तो ये सब दर्शाता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों के लिए कितनी चिंतित है। हमको मालूम है कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय ही फ़सल बीमा योजना को सरल किया गया। पहले खाली फ़सल बीमा का नाम सुनते थे, उसका लाभ किसानों को मिल नहीं पाता था। लेकिन उस समय फ़सल बीमा योजना को भी सरल किया गया। आज किसानों को फ़सल बीमा योजना का भी लाभ मिल रहा है। आज इस देश में नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हुए। आज हम लोगों का सौभाग्य है 140 करोड़ भारतवासियों का कि ऐसा दूरदृष्टा प्रधानमंत्री मिले हैं, जिनका ध्येय वाक्य है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। आज सबको बराबर मानते हुए आज वो पूरे देश के विकास में लगे हुए हैं। और आज हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के कारण आज पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है। ये सब आज ज़्यादा समय नहीं है बताने का, आप सब लोगों को मालूम भी है। ये हम लोगों के लिए गौरव की बात है और किसानों के लिए भी उन्होंने चिंता किया है। पहली बार तो जो कृषि मंत्रालय होता था, उसी का नाम बदलकर उन्होंने कृषक कल्याण मंत्रालय किया है। मतलब सीधा सीधा उसी से लगता है कि किसानों का कल्याण करना है, कृषक कल्याण मंत्रालय। आज किसान चैनल अलग से उन्होंने शुरू किया है और प्रधानमंत्री सिंचाई योजना सिंचाई योजना का लाभ किसानों को मिल रहा है, उनके खेतों में पानी पहुँच रहा है। इस तरह से किसानों के हित में अनेक काम आदरणीय मोदी जी के द्वारा भी हो रहा है। यहाँ छत्तीसगढ़ में हमारी सरकार है और इस सरकार को अभी मुश्किल से दो महीना होने को है। हम लोग भी किसानों के हित में बराबर काम किए हैं। पंद्रह साल जब हमारी सरकार थी तो मालूम होगा कि जहाँ दूरस्थ अंचलों में बिजली का पंप नहीं लगा सकते थे, ऐसे जगहों में सौर सुजला योजना में सौर प्लेट लगाकर वहां जहां किसानों के पास पानी का साधन है, तालाब है, नदी नाला है, कुआं है, ट्यूबवेल है, तो सौर सुजला योजना में उनको सौर प्लेट देकर पानी पहुंचाने का काम पंद्रह वर्षों में भी हुआ है। अभी भी हम लोग किसानों के हित के लिए प्रति एकड़ 21 क्विंटल धान खरीद रहे हैं। इकतीस सौ रुपया धान का कीमत देने का हमारा कमिटमेंट है। आज एमएसपी किसानों के खाता में आ रहा है, 48 घंटे में उनके खाता में आ जा रहा है, लेकिन जो अंतर की राशि है 917 रुपया ऐसा प्रति क्विंटल जो अंतर की राशि है, मैं यहाँ पर अन्नदाता किसान बंधुओं को आश्वस्त करना चाहूंगा कि बहुत जल्दी उनका जो अंतर की राशि है एक मुश्त एक बार में उनके खाते में हम लोग भेजने का काम करेंगे। तो इस तरह से किसानों के लिए हमारी ये सरकार यहाँ पर काम कर रही है और 18 लाख गरीबों का प्रधानमंत्री आवास बनाने का निर्णय लिए हैं। पिछले पांच वर्षों में छत्तीसगढ़ के अंदर जो गरीब लोग अपने हक से वंचित हो गए, उनका पक्का का मकान नहीं बना ग्रामीण क्षेत्रों में, ऐसे 18 लाख लोगों का प्रधानमंत्री आवास बनाने का निर्णय हम लोगों ने लिया है। 25 दिसंबर को 12 लाख से ज्यादा किसानों के खाता में दो साल का बोनस राशि, जो बकाया बोनस राशि था, सैंतीस सौ सोलह करोड़ रुपया उनके खातों में भेजने का काम किए हैं। और जो भी वादा है मोदी की गारंटी में, मोदी की गारंटी में आप लोगों ने विश्वास किया और इस क्षेत्र से लगातार तीसरी बार केदार भाई को आप लोग विधायक बनाए, इसके लिए भी आप लोगों को बधाई, धन्यवाद। छत्तीसगढ़ में भी आप लोग आशीर्वाद देकर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाए, इसके लिए भी धन्यवाद। और मोदी जी ने जो भी छत्तीसगढ़ की जनता से मोदी की गारंटी में वादा किया है, सब वादा को करेंगे। आज हमारी जो विवाहित माताएं बहनें हैं, महतारी वंदन योजना उनके लिए मोदी की गारंटी में है, जल्दी उनके खाते में साल का बारह हजार देने का काम हम लोग करने वाले हैं। जो भूमिहीन मजदूर हैं, किसान हैं, उनको सहयोग के रूप में साल का दस हजार रुपया, गरीबों को पांच सौ रुपया में गैस का सिलेंडर और तेंदू पत्ता, जो हमारे आदिवासी अंचलों के लिए जिसको हरा सोना कहते हैं, शायद इस क्षेत्र में भी तेंदू पत्ता होता होगा, तो साढ़े पांच हजार रुपया प्रति मानक बोरा तेंदू पत्ता की खरीदी होगी, पंद्रह दिन उसकी खरीदी करेंगे। इस तरह से जो भी वादा है मोदी की गारंटी में, वो सब वादा पूरा होगा। और हम लोगों का ये सौभाग्य है कि ये कौशल्या माता की धरती है। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम, जो हमारे छत्तीसगढ़ के भांचा हैं, 500 साल का संघर्ष के बाद और लाखों लोगों की कुर्बानी के बाद आज ये वहां पर संभव हुआ है कि भगवान राम मंदिर में विराजमान हुए हैं। तो यहाँ के सभी लोग अयोध्या जाएं, भगवान राम का दर्शन करके आएं। इसलिए मोदी की गारंटी में रामलला दर्शन योजना का भी हम लोगों ने कमिटमेंट किया है। सरकारी खर्चे से छत्तीसगढ़ के लोगों को अयोध्या ले जाया जाएगा और भगवान राम का दर्शन करा के लाया जाएगा। तो इस तरह से मोदी की गारंटी में <clears throat> हम लोगों का कमिटमेंट है, वो सबको हम लोग पूरा करने वाले हैं। और यहाँ पर आपके इस क्षेत्र के लोकप्रिय विधायक जो हमारे छत्तीसगढ़ सरकार में मंत्री हैं, उनका मांग है। और यहाँ पर टोटल अबूझमाड़िया बच्चे पढ़ते हैं। आज उनका टैलेंट को हम लोग देखे हैं, मलखम में कई प्राइज भी जीते हैं। उन बच्चों के साथ हमारी शुभकामनाएं हैं। आर्चरी में यहाँ पर आगे हैं हमारे बच्चे, उनके साथ शुभकामनाएं हम चाहेंगे। यहाँ के अबूझमाड़िया बच्चे जो पीवीटीजी में आते हैं, विशेष पिछड़ी अनुसूचित जनजाति में आते हैं, और मुझे बताते हुए भी हर्ष हो रहा है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री जैसे सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इसको ध्येय वाक्य मानकर चल रहे हैं। तो जितने भी हमारे देश में पीवीटीजी हैं, हमारे छत्तीसगढ़ में पांच जाति पीवीटीजी में है, विशेष पिछड़ी अनुसूचित जनजाति में, जिसमें अबूझमाड़िया भी हैं। और उनके लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री जनमन योजना का शुरुआत किया है। प्रधानमंत्री जनमन योजना में ग्यारह योजनाओं को फोकस किया गया है और नौ मंत्रालय इसमें इन्वॉल्व है। और बहुत जल्दी ये जो ग्यारह योजनाएं हैं उसको ऐसे पीवीटीजी बसाहट तक पहुंचाने का काम आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में हो रहा है। जितने भी हमारे पीवीटीजी के बसाहट हैं उन तक रोड पहुंच जाए, सबका घर पक्का का हो जाए, सबके घरों में बिजली लग जाए, सबके घरों में पानी पहुंच जाए, उनका आयुष्मान कार्ड बन जाए, आधार कार्ड बन जाए, गैस का सिलेंडर मिल जाए, ऐसा ग्यारह योजनाओं पर भारत सरकार का फोकस है। और हमारी प्रदेश सरकार भी पूरा कमिटेड है कि इनके बीच में ग्यारह योजनाओं को प्राथमिकता के साथ हम लोग पहुंचाएंगे। तो ऐसे अबूझमाड़िया बच्चों को यहाँ पर पढ़ाई के लिए बारहवीं तक का ही व्यवस्था है, आगे कॉलेज की पढ़ाई की व्यवस्था नहीं है। इसलिए आपके इस क्षेत्र के लोकप्रिय विधायक और मंत्री जिन्होंने अपने उद्बोधन में भी आग्रह किया है और हमारे स्वामी जी लोगों का भी आग्रह है, इसलिए मैं आज के इस अवसर में हमारे अबूझमाड़िया बच्चों और पीवीटीजी बच्चों के लिए आगे की कॉलेज की पढ़ाई के लिए यहाँ पर एक कॉलेज की मैं घोषणा करता हूं।
और बहुत सारे मांग पत्र आए हैं, हमारे जिला के अध्यक्ष भी और कई मांगों को रखे हैं। जैसा आदरणीय राम विचार जी ने कहा है कि अब आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप सब लोगों ने आशीर्वाद देकर हम लोगों को सरकार में बैठाया है, मोदी जी पर विश्वास किया है, तो आप ये मान के चलिए कि क्षेत्र की जो भी समस्या है, जो भी आवश्यकता है, उसको हम लोग पूरा करेंगे। ये छत्तीसगढ़ बहुत धनी प्रदेश है, यहाँ पर उर्वरा शक्ति से भरपूर यहाँ की माटी है, वन संपदा से भरपूर है, खनिज संपदा से भरपूर है। यहाँ पर लोहा है, कोयला है, सोना है, डायमंड है, टीना है, भरपूर मात्रा में खनिज संपदा है। बिल्कुल यहाँ के मुखिया लोगों का नीति और नियत साफ होना चाहिए। बाकी हर मामले में छत्तीसगढ़, जो कहावत है छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, उसको चरितार्थ भी करेंगे और पूरे देश में इसकी एक पहचान बनाएंगे। और छत्तीसगढ़ को हम लोग बनाए हैं तो इसको संवारने का काम भी हम लोग करेंगे, मोदी जी करेंगे, भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। ये आप सब लोग विश्वास करें। और मैं अंत में आज का अवसर प्रदान करने के लिए रामकृष्ण मिशन, स्वामी जी, हमारे विधायक मंत्री जी और आप सब लोगों का आभार व्यक्त करते हुए कि ऐसा अवसर हम लोग को प्रदान किए, आज यहाँ पर आकर आप सब लोगों का दर्शन लाभ किए। हम फिर से रामकृष्ण मिशन को धन्यवाद देना चाहेंगे इस आदिवासी क्षेत्र में चहुमुखी विकास का पहल करने के लिए, उत्तरोत्तर ये संस्था विकास करे, ये क्षेत्र विकास करे, इसी विश्वास के साथ आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।